हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल shiv Coaching Classes पर स्वागत है। class-12 Math NCERT में अवकल समीकरण पढ़ा रहा हूं और इसमें हर प्रश्नावली के टाइप बाय टाइप मैं क्वेश्चन करा रहा हूं। आपको मेथड बता दे रहा हूं, बाकी आप लोग खुद से मेहनत करें कि कोई भी क्वेश्चन है किस प्रकार के मेथड से वो सॉल्व होगा, तो ये चीज़ें मैं आपको कंप्लीट करा देता हूँ। ठीक है, तो चलिए आज देखते हैं। पहला क्वेश्चन है आज का है अवकल समीकरण d y upon d x equal y बटे एक्स प्लस टेन वाई बटे एक्स। अब देखिए, जहाँ भी डी वाई और डी एक्स स्टूडेंट है ना अलग अलग ना हो सके, वहाँ पर हम क्या करते हैं कि y बराबर भी एक्स रखते हैं। Y बराबर कितना रखते हैं, भी एक्स रखते हैं। तो अपन पहले हल करेंगे तो दिया गया अवकल समीकरण लिखना पड़ता है। दिया गया अवकल समीकरण, दिया गया अवकल समीकरण, दिया गया अवकल समीकरण कितना है, तो आपके पास है d y upon d x equal y upon x plus tan y बटे एक्स। ये आपके पास अवकल समीकरण है। ठीक है, इस पे हमको क्या मानना है कि माना मान के चलना है, माना y इक्वल we x. जब x के सापेक्ष अवकलन करते हैं तो d अपॉन डी एक्स, यहाँ पे y है, d अपॉन डी एक्स कितना हो जाएगा, we x. यहाँ पे दो फलन है प्यारे भाइयों, तो d y upon d x equal कितना हो जाएगा, इसका पहला फलन दूसरे का अवकलन तो x का अवकलन एक हो गया, दूसरा फलन पहले का अवकलन तो d v upon d x हो गया। मतलब d y upon d x के जगह कितना रख सकते हैं, v plus x d v upon d x equal y की जगह we x रखेंगे बटे एक्स प्लस टेन वाई की जगह we x रखेंगे बटे एक्स। एक्स से एक्स कैंसिल, यहाँ से एक्स से एक्स कैंसिल, कितना बचा v plus x d v upon d x, यहाँ पर v बचा जो कि v से भी कैंसिल हो गया, प्लस टेन we बचा। इसको यदि अरेंज किया जाए तो x d v upon d x बच रहा है और इधर बच रहा कितना प्यारे भाइयों, तो आपके पास बच रहा है टेन we बच रहा है। ठीक, इसको कन्वर्ट करो तो टेन we को इधर लाओ तो एक अपॉन टेन भी हो जाएगा, डी भी हो जाएगा, और एक्स डी एक्स तो एक बटे एक्स डी एक्स हो जाएगा, क्योंकि ऊपर है तो नीचे जाएगा, नीचे है तो ऊपर जाएगा। दोनों पक्षों में समाकलन कर दें, एक बटे टेन का होता है कॉट वी डी वी है ना, और इसका हो जाएगा एक बटे एक्स का कितना होगा, एक बटे एक्स का लॉग एक्स। ये भी लॉग के फॉर्म में आएगा इसलिए कांस्टेंट अपन लॉग सी मानते हैं। कॉट we का समाकलन होता है लॉग लॉग साइन भी, ठीक है, लॉग साइन भी। इसको यदि अपन log m plus log n तो log m into n, log m into n हो गया। अब लॉग से लॉग क्या कर, कर देंगे, कट जाएगा, तो साइन भी का मान रख दो, v का मान कितना बाई बटे एक्स होगा, इक्वल सी एक्स, यही आपका आंसर हो गया।
यही आपका आंसर हो गया। देख सकते हैं ये दूसरे जो पहला क्वेश्चन था आज का, बहुत ही सिंपल है। मेथड मैं करा रहा हूँ, हर टाइप के स्टूडेंट क्वेश्चनों का हल मैं कराता हूँ और जो आने की संभावनाएँ व्यक्त करते हैं, ठीक है। जो क्वेश्चन कभी नहीं आता, जिसके आने की कोई संभावनाएँ नहीं रहती, इंपॉर्टेंट नहीं रहता, उनको तो कभी कराता नहीं हूँ, क्योंकि मेथड आपको यदि करा रहा हूँ, एक मेथड के यदि दस क्वेश्चन आपका लेते तो काफ़ी है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, अवकल समीकरण है y into e की power x upon y equal x into e की पावर एक्स बटे y plus y square d y. ये आपके पास देके रखा है अवकल समीकरण, इसको अपन को क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। तो हल करते हैं। अवकल समीकरण कितना है, दिया गया अवकल समीकरण लिख लें, कितना है दिया गया अवकल समीकरण, दिया गया अवकल समीकरण, ठीक है। यहाँ पे डी एक्स होना चाहिए क्वेश्चन में, तभी तो d y upon d x रूप में कन्वर्ट होगा। बाई ई की पावर एक्स बटे y d x equal x into e की पावर एक्स बटे y plus y square d multiply में है डी वाई। अरेंज करो d y upon d x, d y बटे डी एक्स, यानी डी एक्स इधर जाएगा तो डी वाई बटे डी एक्स, डी एक्स इधर गया, बाकी ये पूरा इधर आएगा, मतलब वाई इंटू ई की पावर एक्स बटे y divide by x into e की पावर एक्स बटे वाई प्लस वाई स्क्वायर। इतना क्लियर हो गया। कुछ कॉमन आ रहा है क्या कहीं से, आप लोग देखें, या कि अपन इसको d y upon d x के जगह d x upon d y कर दें तो थोड़ा सा इजी हो जाएगा, क्योंकि ये दो भाग हैं और दो भाग का भाग देना कठिन हो जाता है प्यारे भाइयों, तो इसलिए d x upon d y करेंगे तो थोड़ा सा सॉल्व करना आसान हो जाएगा। हालाँकि उसमें से भी सॉल्व करेंगे लेकिन बड़ा लंबा चौड़ा और बहुत ही बड़ा एलसीएम लेना पड़ेगा। अब जैसे y बराबर मानते थे तो यहाँ x बराबर भी y मान लेंगे, हर जगह x के सापेक्ष अवकलन करते थे, यहाँ y के सापेक्ष कर देंगे, ठीक है। D upon d y v y कुछ है नहीं इसमें, तो यहाँ पर d x upon d y हो गया, पहला फलन दूसरे का अवकलन, तो y के सापेक्ष y का अवकलन एक हो गया, फिर पहला फलन दूसरे का अवकलन, देखिए पहला फलन दूसरे का अवकलन, फिर दूसरा फलन यानी y into d v upon d x, यानी d x upon d v, d x upon d y के जगह v plus y d v upon d x कर सकते हैं, और x है तो x रहने दो, e की पावर x, x के जगह v y मानना है आपको, x के जगह v y मानना है आपको, ठीक है। वाई स्क्वायर तो रहने दो, x के जगह v y मानना है आपको, x के जगह v y, ठीक है, ये हो गया। काट दो भैया, ये y से y कट जाएगा, ये y से y कट जाएगा, तो v plus y d v upon d x equal यहाँ पर v इंटू ई की पावर v है ना और y भी है तो y कर दो, e की पावर x है, इसका डिवाइड करेंगे y इंटू ई की पावर x की जगह हो जाएगा v, कितना हो जाएगा v हो जाएगा, तो यहाँ पर भी v बचेगा, plus y square divide by y into e power v, e power v से ई पावर v, y से y कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर कितना बचने वाला है आपके पास v plus y d v upon d x equal, यहाँ पे v प्लस वाई स्क्वायर, यहाँ पे आपका y है ई पावर v है, y से v से v कैंसिल हो गया, कितना बचा y d v upon d x equal y square, एक y से y कैंसिल हो गया तो आपके पास y बचा एक पावर v, अब यहाँ y से y यहाँ कैंसिल हो जाएगा, कितना बचा आपके पास d v upon d x equal एक बटे v, मतलब एक पावर v, इतना हो गया। कहीं पे और कुछ बच रहा है क्या, कैंसिल होने का चांसेस है कहीं पे, तो कहीं पे कुछ भी कैंसिल होने का चांसेस नहीं है स्टूडेंट, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, तो e की पावर v को इधर लाएंगे तो कितना हो जाएगा, e की पावर v डी v हो जाएगा, और देख सकते हैं यहाँ पे एक बचेगा तो इधर हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत मिस्टेक हो रहा है प्यारे भाइयों, यहाँ बाई के सापेक्ष चल रहा है तो बस बाई के सापेक्ष चल रहा है, बस हो गया, इतना ध्यान रखना। बाई के सापेक्ष हर बार एक्स के सापेक्ष करते थे, लेकिन यहाँ पे बाई के सापेक्ष हो रहा है, ठीक है। तो ये हो गया अपना कंप्लीट, और इधर हो जाएगा डी वाई, दोनों पक्षों में समाकलन करेंगे तो कितना हो जाएगा अपना, एक पावर भी का समाकलन तो एक पावर भी ही होगा, और एक का कितना होता है, एक का होगा बाई के सापेक्ष में बाई हो जाएगा, प्लस सी, आंसर आ गया भैया अपना। एक पावर भी का मान हो जाएगा एक्स बटे वाई, वाई बटे एक्स नहीं क्योंकि यहाँ पे उल्टा माना गया, बराबर वाई प्लस सी। थोड़ा लेंदी हो गया लेकिन है ही ऐसे क्वेश्चन, अरेंज करना होता है स्टूडेंट। यदि हम d y upon d x भी सेट करते तो भी आता, थोड़ा लेंदी आता। इस समय इस, इस टाइप में क्या है थोड़ा सा आसान हो गया और आसानी से आप लोग कर लिए। अगला क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट, काफ़ी मजा आने वाला है इस प्रश्न में क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा सा मज़ेदार है। देखो देखे रखा है अवकल समीकरण x cos y बटे x into y d x plus x d y equal y sine y बटे x x d y minus y d x. ये आपके पास दिया गया अवकल समीकरण है, इसको थोड़ा सा अरेंज करना होगा, ठीक। चलिए शुरू करते हैं। यदि हम करें कि दोनों पक्षों में यहाँ पे जैसे डी एक्स है, यहाँ पे डी वाई है, यहाँ पे डी वाई है, यहाँ पे डी एक्स है, ये दोनों पक्षों में यदि हम डी एक्स का भाग कर दें तो देखिए कितना बचेगा। यहाँ एक्स कॉस वाई बटे एक्स डी एक्स का भाग देंगे तो y plus d x से डी एक्स कट गया, d y upon d x हो गया, यहाँ इतना हो गया, वाई साइन वाई बटे x x d y upon d x हो गया और माइनस वाई बचा।
इतना हो गया कंप्लीट। फिर इनका मल्टीप्लाई करेंगे और हमको क्या करना है, d y upon d x को अलग करना है, चाहे जितना लंबा हमें करना पड़ जाए। तो देखिएगा इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे और इधर जाकर माइनस हो जाएगा, बचेगा कितना, x। यहाँ पे देखिएगा x का x से मल्टीप्लाई करेंगे, तो x का x से मल्टीप्लाई करेंगे तो x स्क्वायर कॉस y बटे x और यहाँ पे d y upon d x बचेगा। इसका मल्टीप्लाई इसका इधर करके इधर ले आएंगे तो माइनस y का x से तो y x साइन y बटे x d y upon d x, इतना हो गया। इक्वल में प्यारे भाइयों, जिससे यहाँ पे y है तो माइनस y का y से तो y स्क्वायर साइन y बटे x, इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे, इधर प्लस है उधर जाकर माइनस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा x का y से तो x y कॉस y बटे x। अब इन दोनों में से कुछ कॉमन आ रहा है, जो भी कॉमन आ रहा है उसे कॉमन ले लो, यानी d y upon d x को कॉमन लो, x d y upon d x दोनों में से कॉमन आ रहा है, x d y upon, तो यहां बचेगा x कॉस y बटे x, x कॉस y बटे x प्लस में है ना, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, ठीक। चलिए आगे देखें, माइनस x बाहर हो गया तो y साइन y by x, इन दोनों में भी कुछ कॉमन आ रहा है क्या? जी हाँ, क्या कॉमन आ रहा है, माइनस कॉमन आ रहा है, तो माइनस कॉमन लेंगे तो माइनस बाहर आ जाएगा और दोनों में से y बाहर आ रहा है, ठीक है, y बाहर आ रहा है तो y साइन y by x और यहाँ पे प्लस हो जाएगा, y आ गया बाहर तो x cos y by x। अब इस पूरे को मल्टीप्लाई में इधर ले जाएंगे तो डिवाइड में हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा प्यारे भाइयों, यहां ऋण से ऋण कैंसिल करेंगे तो चिन्ह बदलेगा, अगले स्टेप में कर लेंगे। यहाँ पे माइनस है, माइनस वाई है, y साइन वाई बटे x plus x cos y बटे x divide by x cos y बटे x minus y sine y बटे x। माइनस यदि कॉमन लेंगे तो अंदर का चिन्ह बदल जाएगा और माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो d y upon d x equal बचेगा y, y साइन y बटे x plus x cos y बटे x। चिन्ह बदला है अंदर का नीचे का, तो ये प्लस वाला हो जाएगा माइनस में और माइनस वाला प्लस में, तो साइन वाई बटे x प्लस का माइनस हो जाएगा, सॉरी ये माइनस हो जाएगा x कॉस वाई बटे x। थोड़ा सा मजेदार क्वेश्चन है। अब यहां से हम अरेंज करेंगे y बराबर we x, y बराबर we x। अवकलन करोगे तो d y upon d x हो जाता है, पहला फलन दूसरे का अवकलन, दूसरा फलन पहले का अवकलन। इतना क्लियर हो गया, v plus d x into d v upon d x हो गया।
अब आगे करते हैं सॉल्व। तो d y upon d x की जगह रखेंगे v plus x d v upon d x equal y की जगह we x कर दो, y की जगह we x कर दो। और ध्यान ये देना है प्यारे भाइयों, यहाँ से x का भी यदि पक्षांतरण करेंगे तो x सामने रहेगा, ये x रहेगा, ठीक है। तो y की जगह कितना हो गया, we x हो गया, अंदर भी y है तो वहां भी we x, sine y है तो साइन we x बटे x plus x cos v x बटे x, नीचे हर जगह अपना x है, x रहने दो, y की जगह v x sine v x बटे x minus x cos v x बटे x। जो जहां कट जाए उसे काट दो, जो जहां कट जाए उसे काट दो स्टूडेंट, जो बचे उसे लिख दो, ठीक। तो यहाँ से जैसे x से x कट गया, इस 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 x से x कट गया, इन सभी में से x बाहर आएगा। तो यहाँ पर कितना बच रहा है देखिएगा, v plus x d v upon d x, यहाँ से x कॉमन आएगा तो we x बचेगा, यहाँ पर बचेगा v sine v plus x बाहर आ गया cos v divide by, यहाँ दोनों में से x कॉमन आएगा तो अपना आएगा v sine v minus x बाहर आ गया cos v। अब ये अपना x से x भी कैंसिल हो गया। अब अगले स्टेप में करना क्या है कि अपने को x d v upon d x को बचा लेना है। ये जो अपना v है उधर जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। तो v, v sin v plus cos v upon v sin v minus cos v minus v, x d v upon d x, इसका मल्टीप्लाई करो तो v square sine v plus v cos v, इसका मल्टीप्लाई इधर कर दो, v square sine v minus minus plus v cos v upon v sine v minus cos v, ये प्लस माइनस कैंसिल हो गया। X d v upon d x equal, ये दोनों जुड़ जाएंगे तो two v cos v upon v sine v minus cos v, इतना हो गया प्यारे भाइयों।
अब आगे भी अभी आप अपन को x को एक साइड करेंगे और v को एक साइड करेंगे, तो एक काम करते हैं, इस पूरे को इधर ले जाएंगे, इस पूरे को, इस पूरे को यहाँ से दो को काट दो तो, तो v sin v minus cos v divide by cos v, और यहाँ से v है तो v भी बचा लो और d भी रहने दो, यहाँ टू है तो टू एक्स नीचे जाएगा और डी एक्स ऊपर जाएगा। इनका भाग देंगे, इससे भाग देंगे तो कितना होगा, v से v कैंसिल, साइन बटे कास तो टेन v, कास से कास कैंसिल तो एक बटे v, पूरे में d v two upon x d x. समाकलन करेंगे, समाकलन करेंगे तो टेन we का कितना हो जाता है लॉग सेक भी, इसका लॉग भी टू है, इसका लॉग एक्स, और सभी लॉग हैं तो लॉग सी के रूप में लेना ही पड़ेगा। इसको अपन करते हैं, वैल्यू पुट करते हैं, v का मान कितना है बाद में कर लेंगे। अभी log m minus log n, log m minus log n तो कितना होता है स्टूडेंट, थोड़ा सा अरेंजमेंट करते हैं, log sec v log v, ये हो जाएगा log x square plus log c, power में चला जाता है लॉग प्रॉपर्टी से, ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, लॉग सेक we minus में हो जाएगा तो log v into x square हो जाएगा, क्योंकि दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे, इक्वल लॉग सी हो जाएगा। Log m minus log n तो लॉग एम बटे लॉग, लॉग एम बटे एन यानी v x square equal log c. Log से लॉग कैंसिल हो गया, आपके पास बचेगा c equal sec v upon v x square. या स्टूडेंट आप ऐसा भी कर सकते हैं, सेक we equal सी, यहाँ पे v है ना, तो we x square, v का मान रख दो y बटे एक्स, y बटे एक्स, एक्स स्क्वायर, एक एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, आपके पास आंसर आ चुका है सेक वाई बटे एक्स इक्वल कितना बचा सी एक्स वाई। ये आपका आंसर आया, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ये क्वेश्चन हो गया लेंदी, लेकिन मजा तो आया होगा प्यारे भाइयों। और ऐसे क्वेश्चन मैं कराता रहूंगा, बस वीडियो को आप लोग लाइक कर दिया करें, मेहनत करते हैं, बस आपका सपोर्ट रहे, हम आपके लिए वीडियो बनाते रहेंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।